उत्तरप्रदेश के हर्दोई के बिलग्राम नगर के प्राचीन देवस्थान बाबा मन्शानात मंदिर के पास आश्रम की जगव पर दबंगों ने दशकों से कबजा जमाया हुआ है इस देवस्थान के आश्रम की भूमी को कबजा मुक्त करने के लिए नयायाल दवारा आदेश भी किये जा चुके हैं लेकिन तहसील प्रशासन इस भूमी को साधू संतों को नहीं दिला पा रही है जिस पर साधू संतों ने कारवाई ना होने पर धरना देने की बात कही है जिन्होंने साफतोर पर कहा है कि अगर आश्रम की जगे को दबंगों से मुक्त नहीं कराया गया तो साधू संत धरने पर बैठ चाएंगे इसी को लेकर साधू संतों ने कोतवाली बिलग्राम में कोतवाल के साथ एक बैठक की और अवैद कब्जा मुक्त कराने की मांग की बाबा मंशानात मंदिर के पास पड़ी आश्रम की जगह पर अवैद कब्जा दबंगों ने किया था जिसको लेकर साधू पूर्णानंद ने मुकदमा दर्च कराया था वर्ष 1991 में पूर्णानंद मुकदमा भी जीत गए थे जिसके बाद भी दबंगो ने उस जगह पर कबजा नहीं हटाया लगातार शिकायत के बाद भी अभी तक आश्रम की जगह को खाली नहीं कराया गया है पूर्णानंद के ना रहने पर चेला जो सरदार गिरी, बाबा रामपुरी, राजुगीरी, नारायन दास, प्रतापुरी, भाक्ती नारायन ने इसकी शिकायत उपजिलाधिकारी से की थी जिसको लेकर अभी तक आश्रम की जगह पर कोई भी कारवाई नहीं हुई है जिस पर सादू संतों ने कारवाई ना होने पर धरना देने की बात कही है जिन्होंने साफ तोर पर कहा है कि अगर आश्रम की जगह को दबंगों से मुक्त नहीं कराया गया तो सादू संत धरने पर बैठ चाएंगे वही आकरोशित संतों के रोद्र रूप से बचने के लिए कोतवाली प्रभारी ने सादू संतों को सम्मान पूर्वक्त थाने में बुला कर उन्हें आश्वस्त किया कि जल्द ही पूरे प्रक्रण पर पुलिस विधिक कारवाई करेगी प्रतापुरी तक क्या रहा भी तक उस पर आसवासन मिला है सरकार की तरफ से वह जो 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 आवेद कव्या किये हुए है और जो मैं सादू संत आते हूं को भोजन कुछ नहीं मिलता है नहीं हमारा को सादू आरू रुकने देते हैं जबरजस्ती में हमारे कई पूरवजु लोग उपर लड़ चुके हैं हम भी लड़े और हमारे गुरू भी लड़े कितने भी लड़े चुके हमारे संत्र लोग हमारे इसमें सब कागत्र दरे फाइल बनी धरी एक विशों साल शे पहले से पचासों साल से तो आप ने इसकी काड़ें से? ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को खिलिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल और जोती गाडन अजे बीटी बैंकेट्स एंटरप्राइब